नमस्कार, प्रणाम, मैं आदित्य गर्ग, आप देख रहे हैं inkhabar. बालासोर में जो ट्रेन हादसा हुआ है, इसमें 280 लोगों का जो है मौत का आंकड़ा पार हो चुका है। हजार से ज़्यादा लोग अभी भी अस्पताल में घायल हैं, अस्पताल में ज़िंदगी और मौत के बीच अपना जंग लड़ रहे हैं। पता नहीं कौन उसमें से बच जाए और कौन उसमें मृत्यु हो जाए। भगवान न करे कि ऐसा किसी के साथ हो, जिस तरह तरीके का हादसा बालासोर में हुआ। जब ट्रेनें टकराई आपस में तो आ, मातम में बदल गया लोगों का बैठना ट्रेन में। अब आपको इस ये तो इतनी बुरी खबर कि आपको झकझोर के रख दे, और इस पर से कोई अगर आपको ये कहे कि घायलों को अस्पताल ले जाने वाली बसें वो भी अगर एक्सीडेंट हो जाए तो इससे बड़ा आपदा और क्या हो सकता है। आइए क्या कुछ घटा है इस बालासोर ट्रेन कांड में आपको बताते हैं। बालासोर हादसे के बाद सुबह से कई नेता घटनास्थल पर पहुंच रहे हैं। आज शाम प्रधानमंत्री मोदी ने खुद घटनास्थल पर पहुंचकर हालतों का जायजा लिया। इसके बाद पीएम ने घायल लोगों से अस्पताल जाकर मुलाकात की। बता दें कि घटनास्थल से कई घायलों को अब भी अस्पताल पहुंचाने का काम किया जा रहा है। ऐसे में बालासोर से घायल यात्रियों को ले जा रही एक बस पश्चिमी मेदिनीपुर में दुर्घटना का शिकार हुई। घायल यात्री बालासोर से कई जिलों में पहुंच रहे थे, तभी पश्चिम मेदिनीपुर में बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस बस हादसे की वजह से नेशनल हाईवे पर जाम लग गया। मेदिनीपुर के सामने नेशनल हाईवे 60 पर यह बस हादसा हो गया। बता दें कि पिकअप वैन और बस की आमने सामने की टक्कर में कई लोगों को मामूली चोट आई है। घटना के बाद राष्ट्रीय राजमार्ग पर भारी जाम लग गया। पुलिस ने घायलों को रेस्क्यू कर अलग-अलग जगहों पर भेजना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि बालासोर में हुए रेल हादसे में अब तक 280 लोगों की जान चली गई है और हजार से ज्यादा घायलों का इलाज जारी है। देश और दुनिया से जुड़े तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए inkhabar.